एपिसोड की शुरुआत में हमें दिखाया जाता है ड्रैगन रेस के बंदे बात कर रहे होते हैं कि हमें उसे शुक्रिया अदा कहना पड़ेगा, लेकिन वो आखिर आया क्यों नहीं? उसने प्रिंस को पैलेस में तो पहुँचा डाला, लेकिन फिर अचानक से वो गायब हो गया। हमें पता भी नहीं है कि आखिर वो है कौन। शायद उसे लगा हो कि हम लोग अपनी बात से मुकर जाएँगे, लेकिन हमें उसे रिवॉर्ड तो देना ही पड़ेगा। और इधर ये सारी बातें प्रिंस सुन रहा होता है और सोच रहा था, अरे बाप रे, अगर वो इंसान आ गया तब तो मेरी खैर नहीं, मैं नहीं जाने वाला हूँ। और इधर हमें साउथ कॉन्टिनेंट को दिखाया जाता है, जहाँ पर बैठ कर चैंग प्रैक्टिस कर रहा था अपने कल्टीवेशन की। धीरे धीरे कर कर ये अपने बॉडी के अंदर अपने कल्टीवेशन पावर को फ्लो करवा रहा होता है। हालाँकि अभी तक चैंग को ये नहीं पता रहता है कि उसका जो हेवनली ट्रिबुलेशन है वो जल्दी आ जाएगा या फिर आने में उसे थोड़ा वक्त लगेगा, वो नॉर्मल ट्रिबुलेशन होगा या फिर बहुत ज़्यादा खतरनाक। लेकिन थोड़ी देर के बाद हम देखते हैं कि बादल आना शुरू हो चुके होते हैं और उसे देखकर इसे पता चल चुका होता है कि इसका ट्रिबुलेशन होने वाला है बहुत ज़्यादा खतरनाक। और नॉर्मल तो तीन या पाँच स्ट्राइक्स का रहता है, लेकिन इसका वाला थोड़ा ज़्यादा खतरनाक है, आठ स्ट्राइक वाला रहेगा। उसके साथ ही साथ जो चैंग होता है उसे कुछ रिलेटेड प्रॉब्लम्स भी होती है, जैसे डाउ से आखिर ये ट्रिबुलेशन है क्या, ट्रिबुलेशन में कुछ अलग सी बातें भी है, तो उसे आज इन सभी चीज़ों का जवाब एक साथ मिल जाएगा। ये जो आठ स्ट्राइक वाला ट्रिबुलेशन होता है ये हेवनली डाउ देते हैं। हेवनली डाउ आप गॉड मान सकते हैं इनकी भाषा में। तो जो गॉड होते हैं वो ये देखना चाहते हैं क्या ये मॉर्टल्स इतने ज़्यादा क्वालिफाई हैं कि ये इमॉर्टल बन सकते हैं। अगर इन्होंने इस ट्रिबुलेशन को सह लिया तो ये कल्टिवेटर्स की मदद करता है उनके मॉर्टेलिटी को इंक्रीज करने में। आज तक जितने भी लेवल्स इन्होंने सीखे हैं, Q I refinement, soul formation, void return और डाई रिक्वायरमेंट जितने भी हैं, ये सभी इस प्रोसेस का एक छोटा छोटा हिस्सा थे। और जब अब मेन काम आज होने वाला है, और जैसा आप देख सकते हैं हमारे चेंग ने यहाँ पर केजेस भी ला दिए हैं और वो डाओ को कह रहा होता है कि इस डिस्पल की ये इच्छा है, मैं जानता हूँ आप आज आने वाला है हेवनली ट्रिबुलेशन कॉम्प्लेशन, तो मैं हेवन से ये कहना चाहता हूँ कि मैं खुद का अपना एक डाओ स्टेब्लिश करना चाहता हूँ, तो मुझे इमॉर्टल बनने के लिए पूरी छूट है। ये हेवनली डाओ से थोड़ा सा वक्त मांग रहा था क्योंकि ये ट्रिबुलेशन बहुत ज़्यादा खतरनाक होने वाला था और अगर ये अच्छे से तैयारी नहीं कर पाया तो इसकी मौत भी हो सकती है। इसलिए डाओ से कह रहा होता है कि मैं अभी क्वालिफाई नहीं हूँ तो मुझे थोड़ा सा और वक्त चाहिए ताकि मैं अपने आप को और ज़्यादा मजबूत बना सकूँ। लेकिन देखने से तो लगता नहीं है कि वो उसे ज़रा भी वक्त देने वाले हैं। मगर अनएक्सपेक्टेडली हेवनली डाओ इसके लिए मान जाते हैं। ये कह रहा होता है आपका बहुत बहुत शुक्रिया, मगर वो तो बहुत तेज होता है, वो तुरंत ही इसके ऊपर स्ट्राइक मार देता है, सबसे पहली स्ट्राइक। और ये जो सबसे पहले वाली स्ट्राइक होती है ये कमज़ोर नहीं होती, ये बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है। जो मास्टर को स्ट्राइक लगी थी उससे तीन गुना ज़्यादा पावरफुल थी, लेकिन इसे कुछ होता नहीं है। और लेकिन इसकी बॉडी के अंदर जो उस करंट होता है वो दौड़ रहा होता है और इसे महसूस हो रहा था कि ये स्ट्राइक मजबूत है, मुझे थोड़ी और प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। फिर अचानक से दूसरा वाला स्ट्राइक भी आ जाता है, लेकिन ये इसे आराम से सह लेता है क्योंकि ये तैयार रहता है और सोच रहा था मैं तो इसे आराम से सह पा रहा हूँ, लेकिन मास्टर और बाकी लोगों का जो हेवनली ट्रिबुलेशन होता है उन उन लोगों को इतनी ज़्यादा दिक्कत क्यों होती है? ऐसा इसलिए हो सकता है क्योंकि मैं पहले से ही इसके लिए तैयार था। मगर चैंग को अभी पता चलता है कि इसका फाउंडेशन बहुत मजबूत था, इसलिए शुरुआत की दो स्ट्राइक्स इसका ज़्यादा कुछ नहीं बिगाड़ पाई। अब यहाँ के बाद जो भी छह स्ट्राइक पड़ने वाली है वो बिल्कुल भी नॉर्मल नहीं होने वाली है, वो सब बहुत ही ज़्यादा खतरनाक होगी क्योंकि अब वो अपना शेप चेंज कर रहा होता है। हम देखते हैं कि जो आसमान होता है वो धीरे धीरे कर कर स्प्लिट हो रहे होते हैं और वहाँ ऊपर में एक लायन का फेस बन जाता है जो कि दहाड़ रहा था। और फिर जैसे वो दहाड़ता है तब इसे शौक लगता है और समुद्र का जितना ही पानी होता है उछलने लगता है, फिर ये होती है उसकी चौथी स्ट्राइक जो कि बहुत जोरदार लगती है। इतना तेज बिजली कड़क रहा था कि बहुत दूर से लोग इसे आराम से देख पा रहे थे। वो सभी बहुत ज़्यादा डर जाते हैं कि कहीं हेवनली डाउ गुस्सा तो नहीं हो गए हैं। वो लोग उसे देखते हैं तो झुककर झुककर उसका सम्मान कर रहे होते हैं। और इधर दूर हमें एक मास्टर को भी दिखाया जाता है जो कह रहे होते हैं कितना ज़्यादा पावरफुल ट्रिबुलेशन क्लाउड्स है, ये तो बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है, मैंने इससे ज़्यादा अभी हाल फिलहाल में पावरफुल नहीं देखा है। उनके साथ उनकी शिष्य भी होती है। वो लड़की कह रही होती है कि मास्टर आखिर ये हेवनली ट्रिबुलेशन ऐसी जगह पे क्यों हो रही है जो कि पूरा खाली है, उसके आगे पीछे कोई भी आइलैंड नहीं है। मास्टर सोच रहे होते हैं ये हेवनली ट्रिबुलेशन बहुत ही ज़्यादा भयंकर है। और ये उसके ऊपर एक और स्ट्राइक पड़ती है, पूरा पानी एकदम उठ रहा होता है, इसका मास्क सब फट भी जाता है और इसके ऊपर के पूरे कपड़े भी फट चुके होते हैं। फिर सिक्स स्ट्राइक भी तुरंत आती है, लेकिन इसकी बॉडी अभी तक सह पा रही होती है। और मास्टर सोच रहे होते हैं जो दूर से देख रहे थे कि ये चार सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट ट्रिबुलेशन में से एक है। जो पहला ट्रिबुलेशन होता है वो थर्टी टू बीस्ट वाला, एट एक्सट्रीम और एट डिसोलेट और फिर इमॉर्टल ट्रिबुलेशन। ये चार मेन ट्रिबुलेशन होते हैं जो कि सबसे ज़्यादा खतरनाक है और कोई भी जल्दी सह नहीं पाता है। वो लड़की कह रही होती क्या हुआ मास्टर, आप चिंतित दिख रहे हैं। वो कहते हैं नहीं कुछ भी नहीं। तो आपने इतना सीरियस वाला फेस अभी क्यों बनाया था? उसके मास्टर उसे बताते हैं कि एक बहुत ही टैलेंटेड कल्टीवेटर अभी अपनी ट्रिबुलेशन का सामना कर रहा है, लेकिन इस तरीके के ट्रिबुलेशन से आज तक कोई भी सर्वाइव नहीं कर पाया है। ये बहुत ही जानलेवा होता है और मुझे तो लगता है कि कभी-कभी टैलेंटेड होना भी ज़्यादा अच्छी बात बिल्कुल भी नहीं होती है। लेकिन तुम, तुम भी एक सुपीरियर क्लास इमॉर्टल कल्टीवेटर हो और तुम्हारा एप्टीट्यूड भी बहुत ज़्यादा अच्छा है। तुम्हें भी थोड़ा एक्स्ट्रा सावधान रहना पड़ेगा जब तुम अपने हेवनली ट्रिबुलेशन को फेस करोगी। सीन चेंज होता है। इस तरफ हमें चैंग को दिखाया जाता है जिसका अभी भी एक लास्ट वाला ट्रिबुलेशन बाकी रहता है, लेकिन ये सोच रहा था कि मेरा ट्रिबुलेशन इतना ज़्यादा कमज़ोर कैसे हो सकता है। मुझे तो लगा था कि मेरा ट्रिबुलेशन बहुत ही ताकतवर होगा, लेकिन रुको, क्या उन्होंने मिसकैलकुलेट कर दिया? हेवनली डाउ ने मुझे कमज़ोर समझ लिया क्या? लेकिन नहीं नहीं नहीं, अभी भी एक बाकी है, हो सकता है आखिरी वाला बहुत ही ज़ोरदार का दे। हाँ, मैं कम, कम से कम फाइनली अब इतने सालों तक जो मैंने मेहनत की है उसका फल मुझे मिलने वाला है। इतनी रातों से मैं सोया नहीं, लगभग सौ सालों से मैं इसी दिन का इंतजार कर रहा था। मैं अपने कल्टीवेशन को एक के बाद एक आगे बढ़ाता गया, आगे बढ़ाता गया, हेवनली ट्रिबुलेशन को रोकता गया, रोकता गया, और वो सारा हेवनली ट्रिबुलेशन अब जाके बाहर निकल रहा है। यहाँ तक कि उस दौरान मैंने बहुत सारी चीज़ें भी सीखी जिससे मैं हेवनली ट्रिबुलेशन से बच भी सकता हूँ, और वो सब मुझे लगता है कि थोड़ा बहुत काम भी आ रहा है। मैं इसे अच्छी तरीके से महसूस कर सकता हूँ, मेरी बॉडी के अंदर जो पावर दौड़ रही है, बस एक लास्ट ट्रिबुलेशन और फिर मैं बहुत ही ज़्यादा पावरफुल बन जाऊंगा। वो हेवनली डाउ से कह रहा होता है कि आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने आज मुझे ये मौका दिया है, अब मैं इमॉर्टल बन सकता हूँ। बहुत ज़्यादा खुश होता है क्योंकि सौ साल की मेहनत आज रंग ला रही होती है। प्लीज़ मुझे बीस्ट ऑफर करिए। वो बीस्ट ट्रिबुलेशन को मांग रहा होता है और ये जो बीस्ट ट्रिबुलेशन होता है ये बहुत ही खतरनाक वाला होता है, नंबर वन पे रहता है। लेकिन हम देखते हैं कि वहाँ पर एकदम अचानक से बिजली कड़कती है, तनतना के एकदम पूरा, फिर भी इसे कुछ नहीं होता है। और फाइनली फाइनली अब ये मॉर्टल बन चुका है और जो क्लाउड्स होते हैं वो रिट्रीट कर रहे होते हैं, वहाँ से जाने लगते हैं। और फिर हम देखते हैं कि इसकी बॉडी से पूरी लाइट निकल रही होती है, इधर उधर ग्लो हो रहा होता है और कह रहा था तो एक इमॉर्टल बनने के बाद ऐसा महसूस होता है। मगर यहाँ भी एक बहुत बड़ी गड़बड़ी हो चुकी होती है। वो जो इमॉर्टल क्यू आई होता है वो सिर्फ इसके ऊपर वाले हिस्से में ही रहता है, नीचे वाले हिस्से में जाता ही नहीं है, नीचे वाले बॉडी में। आज से पहले इसने कभी भी ये चीज़ नहीं देखी होती कि कोई ऐसा इमॉर्टल हो जिसके सिर्फ़ ऊपर वाले हिस्से में ही क्यूआई हो और नीचे वाले हिस्से में हो ना। सोच रहा होता आखिर ऐसे क्या गड़बड़ हो गई। क्या ऐसा हो सकता है कि मेरा फाउंडेशन बहुत ही ज़्यादा तगड़ा था, इसलिए वो पावर नीचे तक जा ही ना पाई। ये एकदम परेशान हो जाता है और कह रहा होता है कि अब मुझे क्या करना चाहिए, अब मैं क्या करूँ। जैसा आप देख सकते हैं वो जो लाइट चमक रही है सिर्फ़ ऊपर वाले हिस्से में है, नीचे वाले हिस्से में है नहीं। आज से पहले कभी इसने बुक में भी नहीं पढ़ा था क्योंकि जितने भी मॉडल्स बने होते हैं सबका रिकॉर्ड रहता है बुक में। तब अब इसे लग रहा होता है कि अब मैं क्या करूँ, मैं तो आधा ही मॉर्टल बन चुका हूँ। और फिर इसे याद आता है कि जब ये इमॉर्टल वाले गेट में घुस रहा होता है तब ये पूरी तरीके से वहाँ पे नहीं घुस पाता है क्योंकि वो बीच में ही स्टक हो जाता है। वो इसलिए क्योंकि इसका जो था वो बहुत ही ज़्यादा स्टडी फॉर्मेशन था। और अब इसे याद आता है कि अरे हाँ, बीच में अटक गया था मैं, तो मैं आधा ही मॉर्टल बन चुका हूँ। और वो रुकने के लिए कहता है हेवनली डाओ को, बताओ गॉड को रुकने के लिए कह रहा है। और फिर इसे एहसास होता है कि अरे नहीं, वो तो जा रहे हैं, लेकिन अब इसे गलती का एहसास ये होता है कि मैं हेवनली डाओ को ऑर्डर दे रहा हूँ, मतलब गॉड को ऑर्डर दे रहा था कि मेरे लिए रुक जाए, और हो सकता है कि गॉड ने पनिशमेंट के तौर पे मुझे ये दी हो। फिर उसे अचानक से कुछ होने लगता है, वो ठीक से खड़ा भी नहीं हो पा रहा था। तो वो हेवनली डाओ से कह रहा होता है कि आखिर ये क्या हो रहा है, क्या आप मुझे पनिशमेंट दे रहे हैं क्योंकि मैंने आपसे ऐसी बात की। और फिर इसके बाल आप देख सकते हैं पीछे से आधा बॉडी में इसे अजीब अजीब सा रिएक्शन हो रहा होता है और आधा बॉडी नीचे का उसे कुछ भी नहीं होता है। तो ये हेवनली डाओ से कहता है कि प्लीज़ प्लीज़ ज़रा आप एक मिनट रुक जाइए, मैं अभी तुरंत आता हूँ प्रिपरेशन करके। और फिर वो चला जाता है। फिर सोच रहा होता है कि अरे नहीं, फिर से मैंने वही गलती कर दी, मैंने हेवनली डाओ को कहा कि मेरे लिए रुकिए, अब तो मेरा खेल खत्म, अब मुझे लगता है कि मुझे कोई भी नहीं बचा सकता है। तो ये तो अगले एपिसोड में पता चला है कि इसे कोई बचा सकता है कि नहीं बचा सकता है। तो ठीक है दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए बाय बाय।